हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपवर्क में हम कैसे login करते हैं, कैसे हम अपना अकाउंट जो है क्रिएट करते हैं अपवर्क के लिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। हम साइन अप पे जाएंगे। आपकी जो भी मेल आईडी होगी उसको आप यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू विथ ईमेल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको ये जो मैसेज है ये होगा, मगर इसको आपको इग्नोर करना है। उसके बाद देन आपको फिर से कंटिन्यू विथ ईमेल पे क्लिक करना है। फिर आपका जो भी फर्स्ट नेम और लास्ट नेम होगा, जो रियल नेम होगा, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। आपको ये पूरा फॉर्म फिल करना है। आपका जो भी पासवर्ड आपको जो डालना है वो आप डालोगे। उसके बाद आप जिस पे भी जिस तरह से freelancer पे वर्क करना चाहते हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है I want to work hire for a project और वर्क एज अ freelancer, तो आप जिस तरह भी इस पे वर्क करना चाहते हैं उसको आप चूज़ करोगे। जैसे मैं यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ work as a freelancer. After that आप चेक बॉक्स पे क्लिक कर देंगे, देन क्रिएट योर अकाउंट पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपके इसी पेज पे आपको एक वेरिफिकेशन ईमेल आएगा। इसको आप वेरीफाई करेंगे।
वेरीफाई होने के बाद create your profile पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद फिल आउट मैनुअली पे आप क्लिक करोगे। आफ्टर दैट इसमें जो भी डिटेल पूछी जा रही है आपसे, जैसे कि फर्स्ट ऐड योर टाइटल, तो आपका जो भी टाइटल है, आप एज अ ग्राफिक डिज़ाइनर या सॉफ्टवेयर, आप वेब डेवलपर, जो भी जिस भी टॉपिक पे आप एज अ जिस रोल पे आप वर्क करना चाहते हैं freelancer में, आप वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप अपना टाइटल जो है वो आप लिखोगे। जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ PCB डिज़ाइनिंग। उसके बाद नेक्स्ट ऐड योर एक्सपीरियंस, तो आपका जो भी वर्क एक्सपीरियंस है वो आप अपना यहाँ पे एक्सपीरियंस आप टाइप करोगे। तो आपने जैसे आपने जिस भी फील्ड में एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर और एज अ डिज़ाइन इंजीनियर आप वर्क कर रहे हो कहीं पे या आपने पहले कर रखा है तो uh, आप वो टाइप कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे टाइप कर रहा हूँ डिज़ाइन इंजीनियर। उसके बाद आप जो भी कंपनी रही है आपकी, आप वो आप अपनी कंपनी यहाँ पे डाल सकते हो।
फिर आपका जो भी ड्यूरेशन है, जहाँ से भी आपने जिस भी मंथ से जिस भी ईयर से आप एक्सपीरियंस गेन कर रहे हो और अभी आप इस रोल में हो, तो आप इसमें चेक बॉक्स को क्लिक कर दोगे। After that you can click select your working month and after that select your year, starting year. Then after that you can write your description. आप जो भी वर्क करना चाहते हो उसका जैसे भी आपने आपका जो रोल रहा है इस कंपनी में, आप उसकी डिटेल यहाँ पे आप टाइप करोगे, आप अपना पूरा डिस्क्रिप्शन दोगे। आपका डिस्क्रिप्शन कुछ इस तरीके से होना चाहिए कि जो कि शो करे कि आप वेल वेल कॉन्फिडेंट हो और आप बहुत अच्छे से उस वर्क को जानते हो। आप जो भी सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहे हो आप उसको बहुत अच्छे से यूज़ करना जानते हो। आपका वो डिस्क्रिप्शन में ये शो होना चाहिए, क्योंकि जो आपका आपको काम देने वाला जो पर्सन है, जो आपको काम देगा, जो वो उस वो उसको सबसे पहले यही डिस्क्रिप्शन में उसको ये शो होगा। तो इसलिए आपका डिस्क्रिप्शन ऐसा होना चाहिए कि जो एक कॉन्फिडेंट हो और आपको ये शो करे कि आप उस चीज़ में आप एक्सपर्ट हो। सेव पे क्लिक कर देंगे। ये आपका डिज़ाइन इंजीनियर का ये पेज इस टाइप का शो होगा। आफ्टर दैट आपका जो भी एजुकेशन है वो आपको ऐड करने पड़ेगी। मोस्ट प्रोबेबली आपको फ्लुएंट ही सेलेक्ट करना है, क्योंकि ये आपको अच्छा एक्सप्रेशन देता है। After that you can share your skills.
इसके बाद आपको choose your area of work पे क्लिक करना है। देन आपको अपनी कैटेगरी यूज़ सेलेक्ट करनी है, जो कि आपको बताएगी आपके बारे में। यहाँ से आपको अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। देन आप जो भी, जैसे आप डिज़ाइन करते हो या सिविल में हो या आर्किटेक्चर हो, तो आपको उसमें से आपको अपना सब कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। देन आपको अपना, आपका आर्ली रेट है, आप जितना कम रख सकते हो आपको उतना कम रखना है, क्योंकि स्टार्टिंग में आपको यहाँ पे इतना ज़्यादा रिस्पॉन्ड नहीं मिलता है, उसको टाइम लगता है। तो आप अपना रेट, आर्ली रेट जितना कम रखेंगे उतना ही आपको बेनिफिट होगा। तो जैसे मैंने अपना आर्ली रेट जो है मैंने ट्वेंटी डाल दिया है, तो इसमें एज़ पर द टैक्सेशन जो है उसके बाद कटने के बाद जो समथिंग है आपके अराउंड सिक्सटीन वो आपका आएगा। Then lastly select your photo, आप अपनी फ़ोटो को सेलेक्ट करोगे। देन आपका फ़ोटो एकदम क्लियर और क्रिस्प होना चाहिए, नो सेल्फी। आपका जो करेक्ट एड्रेस है वो आपको यू, यूज़ करना है, जो आपका रेजिडेंशियल एरिया है। नाउ चेक योर प्रोफाइल पे आपको क्लिक कर देना है। This is your completely profile जो कि आपकी क्रिएट हो चुकी है, और आप इस तरीके से अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं और login कर सकते हैं। Thank you.